कि एई गाईस कैसे हैं आप लोग आई होब कि आप लोग काफी अच्छे हैं मैं आपका स्वागत करता हूं कॉमर्सी पार्चाला में आज हम बात करेंगे सेलियन वीडियो में बात करेंगे इस वीडियो में तो बहुत इंपोर्टन होने वाला यह वीडियो उसके पहले मैं कुछ चीजा आपको बताना चाहूंगा लेकिन कि अब हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी यहां पर और सब्सक्राइब करने के बाद जो बहले के नए से दबा दिए तक कि आप मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन जो है तो सबसे पहले मिलती रहें ठीक है दूसरी बात में बताना मेरे आपको फर्सोरी के साथी प्लेइस्ट मिल जाएंगी जिसका अनलगी रही है उसमें बनाने वाला हूं तो इस के साथ जुड़े रही यहां पर आकरके वीडियो को वॉच करते रहिए साथ हमारे वेबसाइट पर भी जा सकते है जिसका लिंक में दिसक्रिप्शन में प के बारे में बात कर रहा हूं अगर कोई बच्छा online classes में इंट्रस्टेड है तो आप अटायर्टी मुझसे बात कर सकते हैं WhatsApp पर मैं WhatsApp का जो लिंक है या फिर WhatsApp का जो नंबर है मैं इस वीडियो को description में प्रवाइड करा दूंगा आप classes के बारे में मुझसे बात करें आप classes जो है यहां पर online classes कर सकते हैं हर एक topic हर एक subject से आपको classes करवाई जाएंगे weekends पे आप चाहें तो हमसे बात कर सकते हैं ठीक है fees बहुत ही nominal से रखा जाएगा तो ज्यादा tension नेनी क्या हो सकता नहीं है आप अगर हमसे बात करेंगे तो है definitely इस बारे में फिर discuss कर रहे हैं हम लोग तो फिर चलते हैं हमारे अच्छी topic के तरफ जो कि resilient features of MS Word चलो फिर देख रहे हैं तो अमंग all the word processing software MS Word is used mostly most used widely is used most widely which provides advanced word processing and desktop publishing features the list indicates some of the basic features of MS Word तो जितने भी सारे word processing softwares हैं अभी के time पर पूरी दुनिया में जो लोग इस्तमाल करते हैं उस पर से MS Word जो है वो सबसे ज्यादा popular और सबसे ज्यादा widely used एक software है ठीक है आपने नाम चुना होगा Google Doc Google Sheet है na Google Doc actually MS Word टॉक software है document software है word processing software है तो इसमें सबसे ज्यादा popular जो है हमारा MS Word ही होता है तो ऐसे कौन-कौन से features है जो कि इसको इक तरीकी सा popular बनाते हैं या फिर ऐसे कौन-कौन features इसके कारण से बहुत ज़्यादा popular है इसके बारे में हम देख लेते हैं तो सबसे पहला है इसके पहला बात तो आपको अलाओ करता है कि आप एक document नया create कर सको और आप उसको save कर सको ठीक है you can add modify or delete the text anytime in your document and save it for future reference अब इस चीज के माधियम से MS Word के माधियम से आप किसी भी चीज को किसी भी document को आप बना सकते हो create कर सकते हो नया कुछ इसमें add करना है तो आप add कर सकते हो modify कर सकते हो कुछ चीज़ें आपको modify करनी है कुछ चीज़ें delete करनी है वो सारी कि सारी चीज़ें आप anytime in your document कर सकते हो और आप उसको future reference के लिए पेज में लिखने वक्त स्पेस थोड़ा आता है ताकि थोड़ा सा you know side side में space थोड़ा आता है ताकि दोड़ा देखने में अच्छा लगे तो वो चीज़ें यहां पर available है यहां पर आप सेट कर सकते हो कि कितना page margin आपको छोड़ना है और उसके बाद फिर आपको लिखना है है नशुआ है नशुआ है नशुआ है नशुआ है जासा कि आपका अवशुक्ता पड़ेगी इट फीचर अवरियस फॉर्मेटिंग उप्शंस लाइक एड चेंज ऑफॉंट और इस स्टाइल और इस ताइल मोर ओवर यू इन इंसर्ट हैडर और फूटर इन दोक्युमें तो एक तरीके से इसका जो फीचर है सबसे बड़ा फीचर वह यह भी है कि यहां पर आप फॉंट को बहुत ही असानी से चेंज कर सकते हैं चाहे फॉंट का साइज हो या पॉंट का स्टाइल हो है चाहे किसी को एरियल में लिखना हो या कैलिबर में लिखना हो या कोई भी अगर आपको font style पसंद है तो वो सारी की सारी font styles जो है वो ms word में available है according to as per your need you can change it इसके लावा सभी साथ आप header और footer भी डाल सकते हैं अपने document में the auto correct feature of ms word automatically correct the spellings and also suggest the alternative words तो जो auto correct feature ms word का वो बहुत ही important feature इसके मात्यम से suppose अगर आप कोई word लिख रहे हो जो कि आपसे गलती हो रही है कुछ और पर mistakes हो रही है तो ms words रहे है तुरंत आपको यह बता देगा कि यहां पर यह mistake हो रही है और आप तुरंत अपनों mistakes को ठीक कर सकते हो साथी साथ वो alternative words भी बताता है suppose आपने कोई word लिखा बट वो बहुत ही पुराना word है कुछ नया word suppose उस चीज को लेकर के आया है तो वो भी आपको suggest करेगा आप चाहो तो उस word का भी वहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो so these are the features you will get apart from that it is also it also shows document statistics like word count यहां पर document statistics भी पताता है कि आपने कितने words लिखे हैं sometimes ऐसा होता है कि कोई article आपको बोला गया कि 1500 words में लिखो आपको अपने जब word आप लिख रहे हो तो आपको पता ही नहीं चल रहे है कितने सारे word आपने लिख दिया है भी तक है ना तो यहां पर statistics भी पता चलता है वर्ड में की word count कितना हुआ है कितना आपने अभी तक words लिखे है ना so sixth benefit now the seventh benefit is text can be written in and columnar style as written in the newspaper also text boxes can be inserted ना यहां पर जो text है देखो आप यहां पर तो उसको लिख सकते हो बहुत ही असानी से जैसे लिखा जाता है या फिर आप पर columnar style में लिख सकते हो जोसी के newspapers में कैसे सजा करके लिखा जाता है बीच में differentiate भी किया जाता है तो हर एक चीज जिस तरीके से computer में की जाती है का newspapers में की जाती है अब उन सारी चीज़ों को यहां पर you know practically you know आप चीज़ों को कर पाते हो है ना और यहां पर text boxes भी डाल सकते हो suppose कोई text आपने लिखा है वहां पर कोई text box में आपको कुछ और text डालने हैं तो वो भी वहां पर possible है you can create tables in the document आपको कोई table create करना है document में वो भी possible है वहां पर insert के button में आप जाएंगे तो वहां पर table का option देगा table आपको insert करना है तो वहां पर table भी इंसर्ट कर सकते हैं right यह भी possibility है the image and graphics can also be inserted in the document MS Word provides its clip arts or the pictures can be imported from outside है न अब आपको suppose अपने document में image डालना है या graphics डालना है तो वो भी possible है क्योंकि आप MS Word में जाएंगे तो clip arts आपको एक option दिखेगा जहां पर बहुत सारे ओरड़ी वहां पर images है और graphics है पर अगर आप बाहर से डालना चाहते हैं suppose आपके phone में है कहीं पर आपने download करके रखा हुआ है अगर आप outside कहीं से कोई graphic डालना चाहते है image डालना चाहते हैं तो वो भी MS Word में possibility है ठीक है न the mail merge feature of MS Word helps you generate multiple copies of letter with different address list जो mail merge का एक option है जो कि मैं जब डीटा का ग्रासिस करता था diplomat you know a financial diplomat information technology तुस ताम पर mail merge एक बहुत ही popular चीज था भी भी है इसमें क्या होता है कि आप mail merge के माध्यम से MS Word में जो भी आपने बनाया है जो भी आपने लिखा है उसको आप multiple एक ही टाइम पर सारे लोगों को भीज सकते हो है ना mail merge feature help feature of MS Word helps you generate multiple copies of letter हाना आप एक ही letter आप लिखना है लेकिन आपको multiple copies आप उसको निकालनी है with different address तो mail merge के माध्यम से वो possible है suppose एक letter आपने लिखा वो किसी दूसरा address पर जाएगा कोई और एक letter लिखा उसने आपको कॉपी करें कोई दूसरा address वहाँ पर डाल दिया फिर दो तीन और लेटर लिखे से लिखा हुआ है लेकिन address सबका अलग-अलग है तो वह मेल मर्ज के हिसाब से वह possible हो जाता है MS Word also provides macros that can be created and used in the document MS Word macro नाम का एक feature होता है macros जो की एक पहुत important feature है वह भी MS Word आपको provide करता है जो कि आप बहुत ही आसानी से create कर सकते हो और आपके document में आप उसका इस्तमाल कर सकते हो ठीक है so these are the advantages last point है online help is also available to know more about the versions sorry to more about the various features and tools of the MS Word अब सपोज आपको online help चाहिए आपको कोई दिक्कत होड़ी है या फिर कुछ आपको जानना है तो online support भी provide किया जाता है MS Word के दुआरा Microsoft के दुआरा जहां पे वहां पे क्लिक करेंगे online help का question mark तो वहां पर आपको online help भी provide की जाएगी आपको MS Word में कुछ दिक्कत होड़ी है तो वहां से help आपको provide की जाएगी so these are the benefits you will get यह उसके important features MS Word के benefits में भी आप इन सारे चीज़ों को लिख सकते हो क्योंकि यह benefits ही है features के मार्डियम से इसको बताया गया है तो से अगर आप से पूछा जाता है तो I hope कि आप MS Word का से बहुत ही असानी से लिख लोगे ठीक है मिलता है अगले वीडियो में अपना ख्याल रखो बाबाई thank you